हम लोग इस वीडियो में भूगोल के पहले चैप्टर जो कि है भारत संसाधन एवं उपयोग, उसके खंड ग जिसका नाम है वन एवं वन प्राणी संसाधन। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस चैप्टर से संबंधित सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम आपको पीछे के वीडियो में ऑलरेडी बता चुके हैं। जितने सारे भी क्वेश्चन आपके बुक में दिए हुए हैं सभी क्वेश्चन का आंसर हम आपको बता चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग वन एवं वन प्राणी संसाधन से संबंधित सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और एक एक करके सारे क्वेश्चन का आंसर हम आपको बताते हैं। तो आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिएगा ताकि आपको वीडियो देखते देखते ही सारे क्वेश्चन याद हो जाए। तो आप सभी लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो सबसे पहला नंबर क्वेश्चन कहता है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है कि छत्तीसगढ़ में है कि उत्तराखंड में है कि कर्नाटक में है? तो बांधवगढ़ जो राष्ट्रीय उद्यान है वह मध्य प्रदेश में है। पहला का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में है। अब चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बैठक हेन नगर में किस वर्ष आयोजित की गई थी? संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बैठक हेन नगर में, आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में यह भी पूछ सकता है कि संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बैठक कहां आयोजित की गई थी? तो उसका आंसर हो जाएगा हेन नगर में। लेकिन किस वर्ष आयोजित की गई थी इसका आंसर आपको बताना है। तो पहला का ए नंबर ऑप्शन है 2005 में, बी है 2007 में, सी है 2009 में और डी है 2003 में। तो दूसरा का सही आंसर बी नंबर हो जाएगा कि संकटग्रस्त प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की बैठक हेन नगर में 2007 ईस्वी में आयोजित किया गया था। तो दूसरा का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। वन किस प्रकार की संपत्ति है? वन किस प्रकार की संपत्ति है? ऑप्शन ए है नवीकरणीय संपत्ति है, कि बी है राष्ट्रीय है, कि सी है कि ए एवं बी दोनों है, कि डी इनमें से सभी गलत है। तो तीसरा का सही आंसर सी नंबर हो जाएगा कि नवीकरणीय भी है और राष्ट्रीय संपत्ति भी है। वन जो है वह नवीकरणीय संपत्ति भी है और राष्ट्रीय संपत्ति भी है, इसलिए तीसरा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा कि वन किस प्रकार की संपत्ति है, तो ए एवं बी दोनों। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन देखेंगे। फर्नीचर बनाने में किसकी लकड़ी प्रयोग में नहीं लाई जाती है? वह कौन सा ऐसा पौधा है जिसका लकड़ी फर्नीचर बनाने के प्रयोग में नहीं लाई जाती है? ऑप्शन ए है चीड़, बी है महोगनी, सी है रोजवुड और डी है पाइन। यह जो क्वेश्चन है हम लाइव टेस्ट में भी पूछ चुके हैं। तो बताइए चौथा का सही आंसर कौन सा होगा? फर्नीचर बनाने में किसकी लकड़ी का प्रयोग नहीं किया जाता है? तो चौथा का ए नंबर ऑप्शन होगा चीड़ के लकड़ी का। चौथा का ए नंबर ऑप्शन होगा चीड़ के लकड़ी का प्रयोग फर्नीचर बनाने में नहीं किया जाता है।
अब चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखेंगे, प्लाईवुड का निर्माण किस देश में शुरू हुआ? प्लाईवुड का निर्माण किस देश में शुरू हुआ? ऑप्शन ए है रूस में, बी है फ्रांस में, सी है जर्मनी में और डी है ब्रिटेन में। तो बताइए पांचवा का सही आंसर कौन सा होगा? तो पांचवा का सही आंसर होगा कि प्लाईवुड का निर्माण जर्मनी में शुरू किया गया। पांचवा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए छठा नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नांकित में कौन भारत को छोड़कर अन्य देश में दुर्लभ है? यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें से कौन भारत को छोड़कर अन्य देश में दुर्लभ है? मतलब भालू और गीदड़, कि बाघ और सिंह, कि गधा और हाथी, कि हनुमान और हिरन। तो बताइए छठा का सही आंसर कौन सा हो जाएगा? तो छठा का सही आंसर बी हो जाएगा, बाघ और सिंह। निम्नलिखित में से बाघ और सिंह को छोड़कर सभी भारत में दुर्लभ है। तो छठा का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, इनमें कौन हमारे देश से लुप्त हो चुका है? इनमें से कौन, मतलब यह चार ऑप्शन दिया हुआ है, इनमें से कौन सा ऐसा प्रजाति है जो हमारे देश मतलब भारत से विलुप्त हो चुका है? ऑप्शन ए है चीता, बी है हनुमान, सी है गैंडा और डी है तेंदुआ। तो सातवां का सही आंसर ए हो जाएगा कि चीता जो है वो हमारे देश से विलुप्त हो चुका है या फिर विलुप्त होने के कगार पर पहुंच चुका है। चलिए आठवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, इनमें कौन शाकाहारी नहीं है? इनमें कौन शाकाहारी नहीं है? गेंडा हो जाएगा कि बारहसिंघा हो जाएगा कि हिरन हो जाएगा कि भेड़िया हो जाएगा? तो इसमें से हिरन जो है वह शाकाहारी नहीं है। आठवां का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि किस पेड़ की लकड़ी बहुत कड़ी होती है? कड़ी कहने का मतलब कि कठोर होती है। तो वह कौन सा ऐसा पेड़ है जिसकी लकड़ी बहुत कठोर होती है? देवदार का लकड़ी कि हेमलॉक की लकड़ी कि सागवान का लकड़ी कि बलूत की लकड़ी? तो नौवां का सही आंसर कौन सा होगा? तो नौ का ए नंबर ऑप्शन सही होगा, देवदार की लकड़ी बहुत अधिक कठोर होती है। तो नौवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए दसवां नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, इनमें कौन वन और वन प्राणियों के विनाश का कारण नहीं बना है? ध्यान रखिएगा, नहीं बना है पूछता है कि इनमें कौन वन और अन्य प्राणियों के विनाश का कारण नहीं बनता है। ऑप्शन ए है कृषि क्षेत्र में अत्यधिक वृद्धि, बी है बड़े पैमाने पर विकास कार्य होना, सी है व्यापार की वृद्धि और डी है पशुचारण एवं लकड़ी कटाई। तो दसवां का सही आंसर सी हो जाएगा, व्यापार की वृद्धि। ठीक है, व्यापार में वृद्धि होने से वन और वन प्राणियों का विनाश नहीं होता है। तो दसवां का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, इनमें कौन सा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? चार ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा जीव है जो सिर्फ और सिर्फ भारत में ही पाया जाता है? ऑप्शन ए है घड़ियाल, बी है डॉल्फिन, सी है व्हेल और डी है कछुआ। तो ग्यारह का सही आंसर कौन सा होगा?
तो ग्यारह का सही आंसर ए नंबर होगा घड़ियाल। इनमें से घड़ियाल है जो सिर्फ भारत में ही पाया जाता है। कहने का मतलब कि घड़ियाल भारत के अलावा और भी किसी देश में नहीं पाया जाता है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप सभी लोग जरूर बताइएगा कमेंट में कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है। ए नंबर ऑप्शन है कबूतर, बी नंबर ऑप्शन है हंस, सी नंबर ऑप्शन है मयूर और डी नंबर ऑप्शन है तोता। तो बताइए भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो बारह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा मयूर। मयूर कहने का मतलब होता है मोर, तो भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर होता है, इसलिए बारह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, टैक्सोल का उपयोग होता है। आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाले वीडियो में दीर्घ उत्तरीय और लघु उत्तरीय दोनों में बताए हैं कि टैक्सोल का प्रयोग किस चीज में होता है। मलेरिया का दवा बनाने में होता है कि एड्स का दवा बनाने में होता है कि कैंसर में होता है कि टीबी में होता है। तो तेरह का सही आंसर कौन सा होगा आप लोग बताइए। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर सी हो जाएगा कि टैक्सोल का उपयोग कैंसर का दवा बनाने में किया जाता है। तो तेरह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वन्य जीव बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? वन्य जीव बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन ए है उन्नीस सौ पचास ईस्वी में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ चौवन में कि ऑप्शन डी है उन्नीस सौ इक्यावन में। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर हो जाएगा कि वन्य जीव बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ बावन ईस्वी में हुआ था। तो चौदह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को वर्गीकृत किया गया है। वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को कितने वर्गों में वर्गीकृत किया गया है? चार वर्गों में कि तीन वर्गों में कि पांच वर्गों में कि इनमें से कोई नहीं। तो पंद्रह का सही आंसर बी हो जाएगा तीन वर्गों में। वन संरक्षण एवं प्रबंधन की दृष्टि से वनों को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया गया है। तो पंद्रह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भारत में दो हज़ार एक में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था। यह क्वेश्चन हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि दो हज़ार एक ईस्वी के अनुसार कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था। तो बताइए सोलह का सही आंसर कौन सा होगा? तो ऑप्शन ए है पच्चीस, बी है उन्नीस दशमलव दो सात, सी है बीस और डी है बीस दशमलव छः जीरो। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर बी हो जाएगा। भारत में दो हज़ार एक के अनुसार उन्नीस दशमलव दो सात प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार था। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में वन का विस्तार है।
वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है? बीस दशमलव साठ प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में कि बीस दशमलव पचपन प्रतिशत में कि बीस प्रतिशत में कि इनमें से कोई नहीं? तो सत्रह का सही आंसर इसमें से बीस दशमलव पचपन प्रतिशत हो जाएगा। मतलब वन स्थिति रिपोर्ट के अनुसार भारत में बीस दशमलव पचपन प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है। तो सत्रह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है। बिहार में, वहां पर भारत में पूछ रहा था लेकिन यहाँ पर बिहार पूछ रहा है कि बिहार में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है। हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन वाले वीडियो में सारा चीज अलग अलग बताए हैं कि भारत में कितने प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का विस्तार है, बिहार में कितने प्रतिशत में है। तो बताइए अठारह का सही आंसर कौन सा होगा? ए नंबर ऑप्शन है पंद्रह प्रतिशत, बी है इक्कीस प्रतिशत, सी है तीस प्रतिशत और डी है सात प्रतिशत। तो अठारह का सही आंसर हो जाएगा बिहार में सिर्फ और सिर्फ सात प्रतिशत भौगोलिक क्षेत्र में वन का फैलाव है। तो अठारह का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे। पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिलों में देश के कुल क्षेत्र का कितना प्रतिशत वन है? ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा। पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिलों में देश के कुल क्षेत्र का कितना प्रतिशत वन है? ऑप्शन ए है पचहत्तर प्रतिशत, बी है अस्सी दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत, सी है नब्बे दशमलव जीरो तीन प्रतिशत और डी है साठ दशमलव एक एक प्रतिशत। तो उन्नीस का सही आंसर इसमें से डी हो जाएगा साठ दशमलव एक एक प्रतिशत। साठ दशमलव एक एक प्रतिशत पूर्वोत्तर राज्यों के एक सौ अट्ठासी आदिवासी जिले में देश के कुल क्षेत्र का वन है। तो उन्नीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार पाया गया है? भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार पाया गया है? ऑप्शन ए है केरल, बी है कर्नाटक, सी है मध्य प्रदेश और डी है उत्तर प्रदेश। तो 20 नंबर क्वेश्चन का सही आंसर सी हो जाएगा मध्य प्रदेश। भारत के मध्य प्रदेश में वन का सबसे अधिक विस्तार पाया गया है। तो 20 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि उन्नीस सौ इक्यावन से 1980 तक लगभग कितना वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन से 1980 तक लगभग कितना वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हुआ? ऑप्शन ए है तीस हजार वर्ग किलोमीटर, बी है छब्बीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर, सी है पच्चीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर और डी है पैंतीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर। तो इक्कीस का सही आंसर इनमें से कौन सा होगा? तो इक्कीस का सही आंसर बी हो जाएगा। उन्नीस सौ इक्यावन से 1980 तक लगभग छब्बीस हजार दो सौ वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र कृषि भूमि में परिवर्तित हो गया। तो इक्कीस का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
चलिए बाईसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में कौन सा कन्वेंशन हुआ था? अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ कि वेटलैंड्स कन्वेंशन हुआ कि विश्व आपदा कन्वेंशन हुआ कि इनमें से कोई नहीं? तो 22 का सही आंसर ए हो जाएगा, अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ। प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण पर उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में अफ्रीकी कन्वेंशन हुआ। तो 22 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखेंगे तेईस, इनमें कौन सा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है? तो यह रिपीट क्वेश्चन है, पीछे के भी क्वेश्चन में हम आपको बता चुके हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा जीव है जो सिर्फ भारत में ही पाया जाता है। तो हम आपको बताए थे कि वह जीव है घड़ियाल, मतलब घड़ियाल है जो सिर्फ भारत में ही पाया जाता है। चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? ए नंबर ऑप्शन है कबूतर, बी नंबर है हंस, सी है मयूर और डी है तोता। तो बताइए भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो 24 नंबर का हम आपको सही आंसर मयूर बताए थे, मतलब मोर, क्योंकि यह रिपीट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर होता है। चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, टैक्सोल का उपयोग होता है, इसके बारे में भी हम आपको बताए थे कि टैक्सोल का उपयोग कैंसर में किया जाता है। तो 25 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तो 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि चरक का संबंध किस देश से था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए आप इसे ध्यान रखिएगा। चरक का संबंध किस देश से था? ऑप्शन ए है म्यांमार से, बी है श्रीलंका से, सी है भारत से और डी है नेपाल से। तो 26 का सही आंसर हो जाएगा कि चरक का संबंध भारत से था। तो 26 का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, रणथंभौर टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? रणथंभौर टाइगर रिजर्व किस प्रदेश में है? ए नंबर ऑप्शन है राजस्थान में, बी है मध्य प्रदेश, सी है हरियाणा और डी है उत्तर प्रदेश। तो 27 का सही आंसर कौन सा होगा? तो रणथंभौर टाइगर रिजर्व राजस्थान में है, ध्यान रखिएगा, रणथंभौर टाइगर रिजर्व राजस्थान में है। तो 27 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तो 28 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो 28 का सही आंसर हो जाएगा वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में पारित किया गया। ठीक है, 28 का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि कंचनजंगा जैव मंडल रिजर्व किस राज्य में है? क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, कंचनजंगा जैव मंडल रिजर्व किस राज्य में है? ऑप्शन ए है मिजोरम में है, कि हिमाचल प्रदेश में है, कि मेघालय में है, कि सिक्किम में है। तो आप याद रखिएगा कि कंचनजंगा जैव मंडल रिजर्व सिक्किम में है। 29 का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 30, इनमें से कौन चिपको आंदोलन से संबंधित है?
इनमें कौन चिपको आंदोलन से संबंधित है? ऑप्शन ए है अमर्त्य सेन, बी है हेमवती नंदन बहुगुणा, सी है सुंदरलाल बहुगुणा और डी है मेघा पाटेकर। तो चिपको आंदोलन से संबंधित है सुंदरलाल बहुगुणा, क्योंकि चिपको आंदोलन का नेतृत्व सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा ही किया गया था, इसलिए तीस नंबर का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि कुनैन किस रोग की दवा है? कुनैन किस रोग की दवा है? तो आप ध्यान रखिएगा कि कुनैन मलेरिया का दवा होता है। तो इकतीस का सी नंबर ऑप्शन सही होगा, कुनैन मलेरिया का दवा होता है। तो चलिए इसी के साथ आपका यह जो चैप्टर है वन्य एवं वन्य प्राणी संसाधन, इसके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ पर समाप्त हो जाते हैं। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक ज़रूर करें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आगे के भी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।